जय हिंद, नमस्कार दोस्तों। अगर आप सभी BSF tradesman नई भर्ती 2024 का इंतजार कर रहे हैं तो आप सभी को एक महत्वपूर्ण सूचना है जो कि मैं आप सभी को इस वीडियो में देना चाहता हूं। अगर आप इंतज़ार कर रहे हैं कि BSF tradesman की कोई भर्ती आ जाए, उसमें फॉर्म भर के सिलेक्शन पा जाएं, तो ये बिल्कुल गलत सोच रहे हो। आप सभी को यहाँ पे अब की बार फॉर्म भरते समय यहाँ पर NSQF level first का सर्टिफिकेट अपलोड होगा। आप सभी अपना NSQF level का फर्स्ट सर्टिफिकेट बनवा लीजिए, ठीक है। बात करें यहाँ पर तो NSQF level का जो सर्टिफिकेट है वो सब में नहीं लगेगा, कुछ ट्रेड में यहाँ पे लगने वाला है। अगर आप कुक के लिए फॉर्म भरते हैं या फिर आप सभी यहाँ पर टेलर के लिए फॉर्म भरते हैं, सॉरी दोस्तों कुक के लिए फॉर्म भरते हैं या आप सभी वाटर कैरियर के लिए फॉर्म भरते हैं या फिर वेटर के लिए फॉर्म भरते हैं, इन तीनों ट्रेड के लिए यहाँ पर NSQF level first का सर्टिफिकेट यहाँ पर होना चाहिए, तभी आप फॉर्म भर सकते हैं। बहुत सारे यूट्यूबर आपको बता रहे होंगे कि आप यहाँ से NSQF level certificate बनवा लीजिए, यहाँ से बनवा लीजिए, कोई दिक्कत नहीं होगा, बिल्कुल सेम लगेगा ओरिजिनल जैसा। मैं आप सभी को बता दूँ कि अगर आप सभी फर्जी NSQF level certificate बनवाते हैं तो आप सभी यहाँ पर फेल हो जाओगे। अगर फेल नहीं भी होते, ज्वाइनिंग भी आपकी हो जाएगी, तो आपका जो डॉक्यूमेंट है ना वो वेरिफिकेशन यहाँ पे लगातार चलता रहता है और जब तक आप सबकी ट्रेनिंग चलती है तब तक आप सभी के डॉक्यूमेंट वेरीफाई होते रहते हैं। कहीं भी अगर गलती पा गया ना तो आप सबों को डायरेक्ट यहाँ ट्रेनिंग से भी बाहर कर दिया जा सकता है। तो आप इतना बड़ा रिस्क जो है मोल मत लीजिए। आप सभी फटाफट यहाँ पर, बहुत दिन का कोर्स नहीं होता, बहुत सारे यूट्यूबर आपको बता भी रहे होंगे। अगर आप इन तीन ट्रेड के लिए फॉर्म भरना चाहते हैं जो कि मैंने अभी आपको बताया, तो आप सभी NSQF level का सर्टिफिकेट कहीं ना कहीं से आप बनवा लीजिए, ठीक है। कहीं से बनवा लीजिए, चाहे कोर्स करके बनवाइए, चाहे जैसे बनवाइए, आपके ऊपर आपकी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है, आपको बनवाना है। अगर आप BSF tradesman में फॉर्म भरना चाहते हैं तो केवल तीन ट्रेड में। बाकी आप सभी अगर कॉबलर में, टेलर में, स्वीपर में, बाकी अदर ट्रेड में भरना चाहते हैं तो वहाँ पर कुछ नहीं लगेगा, सिर्फ 10 पास होना चाहिए तो भी आप सभी बाकी अदर ट्रेड में फॉर्म भर सकते हो। सिर्फ तीन ट्रेड, वेटर, वाटर कैरियर और कुक के लिए अगर आप फॉर्म भरते हैं तो यहाँ पर NSQF certificate बहुत ज़रूरी है, ठीक है। अब यहाँ पे बड़ा मुद्दा ये उठता है, क्या NSQF certificate बनवाना ज़रूरी है? नहीं बनवाए काम नहीं चलेगा? चलेगा। देखिए, अगर नहीं बनवाओगे तो भी काम चलेगा। पिछली बार NSQF level के बारे में बहुत लोगों के पास जानकारी नहीं थी, इस वजह से कुक में बहुत ही कम फॉर्म अप्लाई हुआ। इसके चलते यहाँ पर फाइनल में जो रिजल्ट आया है कुक का, बहुत ही कम नंबर पर बच्चों का सिलेक्शन हो चुका है। अब बच्चों को लग रहा है कि पिछली बार कम नंबर पे हो गया, अब की बार भी हो जाएगा, मज़ा आ जाएगा, अब की बार बीएसएफ में हम हो जाएंगे। तो बिल्कुल गलत सोच रहे हो, ऐसा नहीं होने वाला। अब की बार हर एक बच्चा यहाँ पर जागरूक हो चुका है और NSQF level first certificate यहाँ पे फटाफट बनवा रहा है, ठीक है। तो आपको ऐसी गलती नहीं करनी है, आपको यहाँ पे अपना मेहनत करना है और यहाँ पे NSQF level certificate आपको बनवा लेना है। अगर आप तीनों ट्रेड के लिए फॉर्म भरना चाहते हैं तो। नहीं बनना चाहते कोई बात नहीं है, 10 पास भी बच्चा फॉर्म भर सकता है BSF tradesman में, लेकिन बस ट्रेड यहाँ पे अलग चुनना पड़ेगा, इतना ही फर्क होगा। बाकी NSQF level level अगर आप लगा भग लगा के फॉर्म भरते हैं तो उसमें भी कंपटीशन है। ऐसा मत समझना कंपटीशन नहीं है, मैं जाऊंगा केवल एग्जाम में बैठ जाऊंगा, एग्जाम क्वालिफाई कर लूँगा, ऐसा नहीं है। NSQF level certificate काफ़ी बच्चों ने बनवा लिया है और बहुत सारे बच्चे भी बनवा भी रहे हैं, ठीक है। तो कंपटीशन उसमें भी हो चुका है, ऐसा मत सोचना कुक में मेरा सिलेक्शन आसानी से हो जाएगा, कंपटीशन बढ़ चुका है उसमें भी, ठीक है। और 2024 की जो वैकेंसी है ये आपको मार्च में देखने को मिलने वाली है और मार्च का महीना चल भी रहा है, तैयार रहिए। डॉक्यूमेंट आप सभी का अपलोड होगा, फॉर्म भरते समय आप सभी का डॉक्यूमेंट अपलोड होगा। क्या क्या अपलोड होगा मैं इस पर बात कर लेता हूँ। आप सभी को बात करें यहाँ पर टेंथ की मार्कशीट, ट्वेल्थ की मार्कशीट लगाना चाहो तो लगा दो, नहीं कोई बात नहीं, टेंथ की मार्कशीट के बेस पर ही भी आप सभी यहाँ पर फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है। ट्वेल्थ की मार्कशीट, टेंथ की मार्कशीट, आधार कार्ड, आय, जात, निवास। आय नहीं है कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आप अगर S C S T O B C से हैं तो आपको यहाँ पे अपना कास्ट सर्टिफिकेट अपलोड करना पड़ेगा, ठीक है। अगर आप जनरल से हैं और आर्थिक रूप से कमज़ोर हैं, आपने ई डब्ल्यू एस बनवाया है तो आप सभी ई डब्ल्यू एस से भी फॉर्म को फिलअप कर सकते हो, कोई दिक्कत यहाँ पे नहीं होने वाला, ठीक है। आपको ई डब्ल्यू एस यहाँ पे अपलोड करना पड़ेगा बस, खाली फोटो, सिग्नेचर, इतना डॉक्यूमेंट यहाँ पे अपलोड होने वाला है, ठीक है। बाकी यहाँ पे कुछ लगने वाला है नहीं। अगर आप अभी तक अपना मूल निवास प्रमाण पत्र नहीं बनवाए हो तो भी बनवा लेना, क्योंकि यहाँ पे डोमिसाइल सर्टिफिकेट भी सबका लगने वाला है, ठीक है। क्योंकि कि आप किस स्टेट से हो ये तो वहाँ पे प्रूफ होना चाहिए ना, तो इसलिए यहाँ पे डोमिसाइल सर्टिफिकेट ज़रूरी है। तो फिलहाल यही थोड़ी सी जानकारी थी जो कि मैंने आपको इस वीडियो में दिया है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। आप सभी को मैं सारी जानकारी इस चैनल के माध्यम से हमेशा देता हूँ, ठीक है। तो चलिए फिर मिलते हैं किसी नई भर्ती और नई अपडेट साथ, तब तक के लिए जय हिंद।